हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Secret Chef Kitchen में। आज यहाँ पर मैं लेकर आई हूँ दिवाली स्पेशल नमक पारे, जो कि बहुत ही आसान सी रेसिपी है, बहुत ही जल्दी बन जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी। तो यहाँ पर मैं बताऊँगी इसका एक सीक्रेट। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा बोल लिया है, उसमें हम डालेंगे यहाँ पर Maida. Maida मैंने 2 cup ली है और इसके बाद अब मैं ऐड करूँगी यहाँ पर रवा। रवा मैंने 1/4 cup लिया है। इससे बहुत ही अच्छा क्रिस्पीपन आता है। तो मैं जब भी मठरी बनाती हूँ तो मैं थोड़ी सी रवा ऐड करती हूँ। फिर यहाँ मैंने ली है Ajwain, तो 1 चम्मच Ajwain ले लें और इसको हथेली की मदद से थोड़ा सा रगड़ लें और रगड़ने के बाद इसको हम मिला देंगे। उसके बाद यहाँ पर मैं लूँगी थोड़ी सी Kasuri methi. तो ये मेरा सीक्रेट इंग्रेडिएंट है, मैं इसमें Kasuri methi डालती हूँ, इससे नमक पारे का जो टेस्ट है वो दो गुना हो जाता है। तो हम इसको भी हाथ से मलकर और इसमें डाल देंगे। तो आप भी इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अब बचा है हमारा यहाँ पर नमक, तो नमक को भी हम स्वादानुसार डाल लेंगे अपने। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर मैं डालूँगी थोड़ा सा मोयन। तो यहाँ पर अब हम लेंगे मोयन और मोयन यहाँ पर हम इसको मिक्स कर लेंगे और इसे हमें हाथों की मदद से अच्छे से मसल लेना है, यानी कि हाथ से रगड़ लेना है दोनों हाथों से, जिससे कि जो मोयन है, जो Oil हमने डाला है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। इसके बाद आपको हाथ से ना ऐसे मुट्ठी में बांध कर देखना है। अगर Maida इस तरीके से देखिए बन जा रही है, यानी कि इस तरीके से लड्डू आपका बन जा रहा है, तो समझिए आपका जो मोयन है वो एकदम परफेक्ट तरीके से पड़ा है, यानी कि आपकी जो मठरी है वो बहुत ही सॉफ्ट बनेंगी। और अब यहाँ पर हमने लिया है थोड़ा सा गुनगुना पानी। गुनगुने पानी की मदद से ही हम इस आटे को गूंथ लेंगे। आटे को हमें बहुत पतला भी नहीं करना है और ना बहुत टाइट करना है। तो इसको हम अच्छे से मल लेंगे और इसको फिर एक साइड में हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे। तो यानी 10 से 15 मिनट के लिए आप ऐसे ही रख दें। तब तक हम यहाँ पर गैस ऑन करके एक पैन रखेंगे और उसमें डालेंगे हम Oil. तो Oil को अच्छे से गर्म होने देंगे। तब तक हमारा जो आटा है हम उसको देखते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो नमक पारे के लिए जो हमने आटा गूंदा था वो बहुत ही अच्छा हो गया है। अब इसको हम दोनों हाथ की मदद से अच्छे से इसको मल लेंगे तो ये एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। तो इसे थोड़ी देर आपको अपनी हथेली की मदद से इसको अच्छे से मल लेना है और जब ये एकदम सॉफ्ट हो जाएगा तब हम इसकी यहाँ पर मठरियाँ बनाएंगे, तो वो बिल्कुल भी फिर आसपास से उसके किनारे फटेंगे नहीं। तो देखिए आटा मेरा बढ़िया हो चुका है। अब मैं इसकी लोई बना लूँगी। तो यहाँ पर हम थोड़ी सी बड़ी-बड़ी लोई बनाएंगे। तो यहाँ मेरे आटे में से लगभग 4 लोइयाँ बन जाएंगी। तो यहाँ देखिए इस तरीके से मैंने मोटी यानी बड़ी लोई ली है और इसको हाथ से अच्छे से मल लेंगे, यानी कि जैसे पेड़े की तरह बना लेंगे गोल गोल, और फिर हम इसको बेलेंगे।
तो यहाँ पर आप एक चकला ले लें या कुछ भी आप ले सकते हैं और वहाँ बेलन की मदद से इसको रोटी की तरह बेल लें। तो ये आपको बहुत पतला नहीं बेलना है और ना बहुत मोटा। मैं अभी आपको दिखाती हूँ। देखिए इस तरीके से आपको एकदम राउंड शेप में रोटी की तरह बेलना है और इसको हल्का सा मोटा रखना है, ज़्यादा मोटा नहीं, यानी पतला ही बेलना है। फिर हम इसकी मठरी कट करेंगे। तो यहाँ पर ये मेरी तैयार हो गई है बिलकर रोटी इसकी। अब देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पर मैं लूँगी एक चाकू और चाकू की मदद से देखिए इसे लंबा लंबा हम इस तरीके से काट लेंगे। तो यहाँ पर आप जैसी शेप देना चाहें आप दे सकते हैं। आपको मठरियाँ छोटी रखनी है या आपको बड़ी रखनी है, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने इस तरीके से काटा है। अब दूसरी साइड से भी हम ऐसे ही कट कर लेंगे। तो यहाँ मैं बहुत बड़े पीसेस नहीं रख रही हूँ, मैं यहाँ छोटे छोटे पीसेस रख रही हूँ जो कि खाने में भी आसानी रहती है और बहुत ही अच्छी लगती हैं ये मठरियाँ। आप चाहें चाय के साथ लीजिए या ऐसे ही खाइए तो ये बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो अब यहाँ पर देखिए हमारे जो नमक पारे हैं वो बनकर तैयार हो गए हैं। अब हमारा जो Oil है वो भी अच्छे से गर्म हो चुका है और अब यहाँ पर गैस को कर देंगे हम एकदम सिम पर। तो अब धीरे से यहाँ पर हम तेल में ये नमक पारे छोड़ देंगे। तो बहुत ही ध्यान से आपको छोड़ना है जिससे कि तेल बाहर ना आए और हमें ये एकदम डीप फ्राई करना है। तो थोड़ा-थोड़ा डालकर ही हम इनको तलेंगे और थोड़ी-थोड़ी देर बाद इनको हमें पलटते रहना है जिससे कि ये चारों तरफ से अच्छे से सिक जाएं और ये जलें नहीं। तो इसका जो फ्लेम है वो हमें एकदम लो रखना है। लो से हल्का सा मीडियम की तरफ आप रख सकते हैं। तो यहाँ देखिए मेरे नमक पारे अच्छे से सिक चुके हैं, यानी कि लाइट जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तो आप इन्हें निकाल लें। अगर आपने थोड़े भी ज़्यादा सेक लिए तो ये खाने में थोड़ा सा अच्छे नहीं लगेंगे और वो जलने जैसे लगेंगे। तो यहाँ पर हम इस स्टेज पर नमक पारे को एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो इसी तरीके से हमको दोबारा से नमक पारे तेल में छोड़ देने हैं। तो सेम जो प्रक्रिया है वही दोहरानी है। तो अब यहाँ पर मैंने देखिए दोबारा भी डाल दिए हैं और इनको भी हम धीमी ही आंच पर सिकने देंगे। तो बस इनको भी बीच-बीच में पलटते रहें और यहाँ पर आपके जो नमक पारे हैं वो तैयार हो गए हैं बनकर। तो देखिए बहुत ही आसान सी रेसिपी और बहुत जल्दी बन जाते हैं और खाने में तो क्या कहने इनके। और इनको हम अलग-अलग नामों से बोलते हैं, कहीं पर नमकीन मठरी तो कहीं नमक पारे। तो यहाँ पर ये मैंने अपने तरीके से जो मैं बनाती हूँ, मैंने आज आपके साथ वो रेसिपी शेयर की है। तो सबके घर बनते हैं लेकिन बस बनाने का तरीका अलग-अलग होता है। अब हम इसे सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक प्लेट में सर्व कर दिए हैं और इनको हम स्टोर भी कर सकते हैं। तो इनको हम लंबे समय तक स्टोर भी कर सकते हैं। तो इस स्नैक को आप अपने घर पर बनाइए और मेहमानों को सर्व कीजिए और, और दिवाली के इस अवसर पर आप भी इनको बनाइए और इनका मज़ा लीजिए। तो चलिए, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।